हालो एबरीबन वल्कम बैक टू माई चैनल आज मैं आपके लेके आई हूँ अर्भी के पत्तों के पतोडे तो बरसातों के दिनों में अर्भी के पत्ते खूब अच्छे से होते हैं तो मैं यहाँ पे फ्रेश फ्रेश अर्भी के पत्ते लेके आई हूँ तो इसके उपर मैं लगा रही हूं लगा रही हूं बेसन का घोल जिसमें मैंने डाला है 2 प्याज, 3-4 हरी मिर्ची, उसमें डाला गरम मसाला, चाट मसाला, जीरा पॉडर, धनिया पॉडर और साथ में लाल मिर्ची और नमक. तो इन सब चीजों को mix करके मैंने basin का better बना दिया था अब हम एक पत्ते के उपर इसको अच्छे से cover कर देंगे उसके उपर हम दूसरी opposite side में ऐसे करके हम पत्ता रखेंगे पहले इसको हम तोड लेंगे, दिखिए जहां से थोड़ा सा heart stamp होती है, हमें वहां से तोड लेना है और इसको opposite direction में बिचाना है और इसके उपर अच्छे से basin का गोल लगाना है ताकि कोई भी कोना छूट न जाए इस procedure को हम 3-4 पत्तों के उपर repeat करेंगे अब जैसे हमारे ये दो पत्ते लग गये हैं अब इसके उपर मैं तीसरा पत्ता लगाऊंगी इसके उल्टी direction में ठीक है, तो जिस तरह मैं वीडियो में दिखा रहे हैं बिल्कुल वैसे ही आपने करते जाना है आपके जो पतोड़े हैं, वो बहुत ही tasty बनगे, तैयार होंगे मैं भी इसको पहली बार बना रही हूँ बट मेरे जो ये पतोड़ थे, बड़े ही tasty बने थे मेरे बच्चों को खूब पसंद आए तो आप भी इसको जल्दी से बनाईए और भी के पत्ते ले आईए अब मैं इसको फोल्ड करने का तरीका फिर आपको बताती हूँ तो मैं जैसे आपको वीडियो में दिखा रही हूँ पहले हमें इसके corners को फोल्ड करना है फिर उसको उपर हम बेसन लगाएंगे फिर दूसरी side से इसको फोल्ड करेंगे हम दो बहुत ही असान है तो आप बताईएगा कि आपके शहर में इसको क्या बोलते हैं कई जगा पर इसको पतोड बोलते हैं कई जगा पर इसको पतीड बोलते हैं तो आप बताईए आपके शहर में इसको क्या बोलते हैं और इसके उपर रग दिया steel की छनी और उसमें रग दिया अपने पतोड तो इसको हम ढखकर 15-20 मिनट के लिए पका लेंगे उसके बाद मैंने इसको cut कर लिया है cut करने के बाद इसको मैंने shallow fry किया है आप चाहें इसको steam भी खा सकते हैं shallow fry भी कर सकते हैं और deep fry भी कर सकते हैं जैसे आपको पसंद हो बिलकुल वैसे कीजिएगा मैंने यहाँ पे सरफ shallow fry किया है shallow fry करके भी यह बड़े अच्छे लगते हैं फोड़े से crunchy करके इसको गर्मा गरम चाई के साथ प्रोसी है क्योंकि आज कल बारिश को कब मोसम है तो बारिश में गर्मा गरम चाई कॉफी के साथ यह पतीड बहुत ही टेस्टी लगते हैं तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज इसको लाइक कीजिए शेयर कीजिए और पर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए उसको गर्मा गरम खाईए सास के साथ